बीषार की स्पेशल रेसिपी अरहर दाल की खिची और आलू का चोखा और मा के हाथ का आम आचार दोस्तों यह बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनने वाली है आपको वीडियो को एंड तक जूर के रहना होगा मेरे साथ तो दोस्तों इसके लिए मुझे चाहिए चावल दाल अर यह सारे समगरिया जो हमारे घर में हमेशा ही रहती है तो क्यों ना हम लोग अपने गाउं की याद को फिर से ताजा करें दोस्तों तो मैं आज यह बनाने वाली हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो में यदि आप नए है तो चैनल को लाइक सस्प्राइब करना ना भूलें तो दोस्तों मेरी दाल इदर भूं चुकी है अब मैंने ले लिया एक पतिला उसमें मैं दाल को डाल रही हूं उसके बाद उपर से मैं चावल डाल लई है इस दाल चावल को मिसे भूया है थंडे पानी से साफ पानी से मैं धो रही है इसे दो बार इसको दुख गड़ूंगी जो पाउडर गडर रहते हैं उन्हीं को अच्छे से मैं धोलूंगी इस तरह रगहरर रगहर के इसे धोलेना तो कशिए ने अगर लिया है और इसका पाणी में भूली हों मैंने यहां पे कूकर गरम होई रख दिया है कूकर में मैं पानी डाल रही हूं दो ग्लास पानी और उ जखकन में लगा रही हूँ इसे दो सीती होने तक मैं इसे पकाऊंगी तो दोस्तों धर जो है यह तो सीती हो चुके है अब मैं एक पैन ले लिया है नॉन स्टिक आप चाहे तो कुछ भी यूज कर सकते हैं तो मैं पैन में देखे गरम हो चुकी है और उसमें मैं दो चम्मच देल डाली हूँ अधा चम्मच जीरा दो शुकी लाल मिर्स अब तक जीरा मेरी चटक रही है तब तक मैं इधर की समागरी देखिए आपको मैं दिखा रही हूँ क्या क्या मैं और डालने वाली हूँ यह है अद्रक इसे भी मैं डाल रही हूँ इसे मैं बारी काट लिया है आपको ध्यान रखना होगा देखिए इसे कच्चापन कड़ गया है अब मैं इसमें डालोंगी टमाटर आप इसे अच्छे से मीला के अब थोड़ा सा नमाक आट करन एह हैं ताकि टमातर जो आच होगा जाता होगा और तोड़ासा हभ्री पाॉडर और एक चमच जिअ पाॉडर इस सब को अच्छे से मिला लेना है अब मिलाके इसी ढर्ख लेना है एक चम्मच कर जोसके beteagen और तो दोस्तों डखकन मैंने इसलिए लगाया कि ताकि हमारी जो टमाटर है वह अच्छे से गल जाए अब मैं इसे खोल लए हूँ अब मैं आपको दिखाती हूँ टमाटर की इतना अच्छा से गल गया है अब फिर भी जो बची कुछ कसर है मैं उसे दबा दबा के उसे अच्छ कितनी पकी है कितना अच्छा दाल चावल दोनों एक साथ पक चुके हैं आपको दिखाती हूँ देखिए जैसा भी पानी नहीं है इस तरा जो पानी लगेगी मैं थोड़ा सा एट करूंगी इसमें तोका दे रही हूँ मैं इसी कराही में इस खिच्री को मिलाऊंगी और थो से मसालों के साध् मिला लेना है मैंने बोला थाज़ा सा मैं पानी थोड़ा सा पाणी यहाइक दम थोड़ा सा एठा किया है थी के में पानी उबल चुकी है जो दे कराई खिच्री बनाया करती थी अब मैं सहरों में उसी याद को फिर से आज ताजा करके आप सब के साथ सेर कर रही हूं अरहर दाल की खिच्री और आलो की चोखा और मा के हाथ का आम का अचार मैं भी थाली में परूशने वाली हूं दोस्तों तो आप वीडियो में बने रही है तो अब मेरे थाली भी लग गई है अब मैं निकाला हूं हुँ दोस्तों आ रहा है न मुमे पानी तौँ देखिए कितना अच्हा बना है किला है उद्सटों भेशन happy दोस्तों मने बना लिया है और सलाः भी मैंने काट लिया है और यह अली डिखारत को मेने आप नहीं काटना आई होगी आपको यह पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं दोस्तों और एक नए रेशिपिक के साथ नए वीडियो में